हेलो एवरीवन, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं Nuclear Physics, जो आप लोगों का B Sc 3rd year का टॉपिक है। वीडियो को आप कहीं भी स्किप मत करना। इस वीडियो के हन-, अंदर हम लोग Nuclear Physics जो है उसका इंट्रोडक्शन पार्ट जो है उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको Nuclear Physics की जो सीरीज़ लाने वाली हूँ उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कंप्लीट कराऊंगी। मीन्स हम लोग क्या करेंगे, जो Nuclear Physics का पेपर है उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम कंप्लीट करेंगे ताकि हम कम समय में ज़्यादा स्कोर कर सकें, ठीक है। इसके साथ साथ में मैं आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी। उन टिप्स और ट्रिक्स की हेल्प से आप क्या करेंगे, अगर आपके पास में कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है तो आप उसका जल्दी से रिप्लाई कर सकते हैं, जल्दी आंसर लिख सकते हैं। और उसके साथ साथ में यदि आपके पास में कोई डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आता है तो आप उस छोटे से ही फॉर्मूले से, उस छोटी से ही टिप्स से ही आप क्या कर सकते हैं, उसको पूरा ऐसे टाइप पैराग्राफ में आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक। लेकिन इसके साथ साथ में मैंने वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक सरप्राइज़ भी रखा है, तो आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का new interesting topic, introduction, introduction of Nuclear Physics. देखिए, Nuclear Physics जो है उसको हम हिंदी में बोलते हैं नाभिकीय भौतिकी, ये तो आप सब जानते ही हैं। देखिए, नाभिकीय भौतिकी जो है इसमें हम लोग क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं। देखिए, नाभिकीय भौतिकी भौतिकी का वह क्षेत्र है जिसमें परमाणु के नाभिक का अध्ययन किया जाता है। इस शाखा में नाभिक के विलय मीन्स हमारे पास में नाभिक के विलय और रेडियोधर्मी क्षय मीन्स जो रेडियो एक्टिव डिके होता है, विखंडन और नाभिकीय संलयन जो हम Nuclear fission और फ्यूज़न स्टडी करते हैं, उसके साथ साथ में संसूचक मीन्स detectors, त्वरित्र मीन्स acceletors का अध्ययन करते हैं, ठीक है। मीन्स हम क्या कहना चाह रहे हैं कि हमें, हम जो नाभिकीय भौतिकी है ये Physics की एक ऐसी ब्रांच है, एक ऐसी शाखा है जिसके अंदर हम नाभिक का अध्ययन करते हैं। हम सब जानते हैं कि अगर अपने पास में एक परमाणु है तो उसमें क्या-क्या होगा, उसमें कौन-कौन से कण होंगे, उसमें इलेक्ट्रॉन होंगे, प्रोटॉन होंगे और न्यूट्रॉन होंगे। प्रोटॉन हम जानते हैं कि प्र-, परमाणु जो है उसके अंदर एक नाभिक होगा जिसमें परमाणु नाभिक के अंदर, परमाणु के नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होंगे, इलेक्ट्रॉन बाहर की कक्षा में चक्कर लगाएंगे। तो यहाँ पर हमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है उनकी प्रॉपर्टीज़ को समझना ज़रूरी है, एक परमाणु की प्रॉपर्टीज़ को समझना ज़रूरी है, तभी हम Nuclear Physics पे वर्क कर सकते हैं और उसकी हेल्प से हम डिफरेंट टाइप के detectors और acceletors बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जो Nuclear Physics है उसकी प्रॉपर्टीज़ ले लेते हैं। जैसे आप इंग्लिश स्टडी करते हो तो इंग्लिश स्टडी करने के लिए पहले आपको वोकैब आनी चाहिए, है ना। और वोकैब आने से पहले आपको क्या आना चाहिए, ए बी सी डी आनी चाहिए। तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर जो Nuclear Physics है उसके अंदर न्यूक्लियर प्रॉपर्टीज़, नाभिकीय गुण।
देखिए, सबसे पहले हमने टॉपिक लिया द्रव्यमान संख्या, मास नंबर। मास नंबर क्या होता है हम सब जानते हैं। नाभिक में कौन-कौन से गण होते हैं? दो टाइप के न्यूक्लियॉन्स होते हैं। नाभिक जो है वो क्या है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में दो टाइप के न्यूक्लियॉन्स होते हैं, है ना, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। तो हम क्या कहेंगे, द्रव्यमान संख्या क्या है? यहाँ पर हम कहेंगे नाभिक में उपस्थित न्यूक्लियॉन्स की संख्या, मीन्स प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की कुल संख्या। अब मास नंबर को आप किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ए से। तो द्रव्यमान संख्या ए इज इक्वल टू कितना हो गया? P plus N. P क्या है आपके पास में? नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, और एन क्या है? नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं A equals to Z plus N. ठीक है, तो आपके पास में जेड क्या हो गया? यहाँ पर जेड जो है आप सब जानते हैं परमाणु क्रमांक, मीन्स एटॉमिक नंबर। और परमाणु क्रमांक क्या होता है आपके पास में? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। किसी भी परमाणु में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको हम कहते हैं परमाणु क्रमांक। जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे। तो हम A equals to P plus N को क्या लिख सकते हैं? A equals to Z plus N. ठीक है, इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो, जैसे ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान जो है उसका मीन्स उसका जो आपके पास में एटॉमिक वेट है वो कितना है? सिक्सटीन ए एम यू है। ए एम यू क्या है आपके पास में? A M U means atomic mass unit. ये आपके पास में एक यूनिट है मास को मेज़र करने की। जैसे हम किलोग्राम लेते हैं ना, वैसे ही अपने पास में परमाणु का द्रव्यमान लेने के लिए अपने पास में एक स्मॉल यूनिट है ए एम यू। ठीक है, तो आप, आप एग्जाम्पल लो, जैसे ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन में आपके पास में कितने प्रोटॉन है? ऑक्सीजन किस पे आता है? एट्थ नंबर पे आता है, है ना। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर क्या है? एट है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं? एट है। नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं? एट हैं, तथा एट न्यूट्रॉन उपस्थित हैं। तो पी प्लस एन कितना हो गया? एट प्लस एट, टोटल कितना हो गया? सिक्सटीन। तो आपके पास में ए की वैल्यू तो कितनी आई? सिक्सटीन। लेकिन आपने उसको द्रव्यमान की इकाई से, मास की जो यूनिट है उससे मल्टीप्लाई कर दिया, किससे? ए एम यू से। तो आपके पास कितना हो गया द्रव्यमान? सिक्सटीन ए एम यू। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास में हम ये समझ गए द्रव्यमान संख्या क्या होती है। द्रव्यमान संख्या वो संख्या है जिसमें हम क्या करते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स को ऐड कर देते हैं। ये हमारे पास फॉर्मूला है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए यहाँ हमने क्या लिखा, जब द्रव्यमान संख्या की परमाणु द्रव्यमान की इकाई, परमाणु द्रव्यमान की इकाई क्या है? A M U, atomic mass unit से गुणा करते हैं तो नाभिक का सन्निकट द्रव्यमान प्राप्त होता है, मतलब अप्रॉक्सीमेट मास आपको मिल जाएगा। ठीक है, जब आप ए एम यू से मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे मेरे पास में ऑक्सीजन के लिए एट प्लस एट कितना आया था, एक मिनट, देखिए ऑक्सीजन के लिए एट प्लस एट कितना आया था, सिक्सटीन आया था। तो मैंने इसको किससे मल्टीप्लाई किया, ए एम यू से। तो मेरे पास सिक्सटीन ए एम यू ऑक्सीजन का अप्रॉक्सीमेट मास आ गया, सन्निकट द्रव्यमान आ गया, ठीक है। इसको हम कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। देखो जैसे आपके पास में हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन कितने नंबर पे आता है, वन पे आता है, हम सब जानते हैं। अच्छा, इसके लिए द्रव्यमान संख्या कितनी है, हाइड्रोजन में कितने प्रोटॉन होते हैं, एक। न्यूट्रॉन कितना होता है, ज़ीरो। तो वन प्लस ज़ीरो वन, तो द्रव्यमान संख्या कितनी आ गई, वन। और इसका जो परमाणु भार है ए एम यू में वो भी अप्रॉक्सीमेट वन के आसपास ही होता है, ठीक है। इसी टाइप से हम हीलियम लेते हैं। हीलियम कितने नंबर पे आता है, दो नंबर पे आता है। परमाणु क्रमांक कितना है, दो है। हीलियम में कितने प्रोटॉन होते हैं, दो। न्यूट्रॉन कितने होते हैं, दो। तो टू प्लस टू किया हमने, फोर आ गया। तो मास नंबर कितना आ गया, फोर आ गया। इसका जो ए एम यू में द्रव्यमान है वो कितना है, फोर के आसपास ही है। ऐसे ही हम कार्बन लेते हैं, कार्बन में नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, सिक्स हैं। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हैं, वो भी सिक्स हैं। तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व हो गया। और इसका जो परमाणु भार है, जो एटॉमिक वेट है, वो कितना आ गया, ट्वेल्व, ट्वेल्व के अप्रॉक्स आ गया, ठीक है। अब हम लेते हैं नाभिकीय गुण के अंदर नेक्स्ट प्रॉपर्टी, परमाणु क्रमांक। आप सब जानते हो कि जिस भी ना जिस भी परमाणु के अंदर जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो उसका परमाणु क्रमांक होता है, जिसको हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। Z equals to number of electrons equals to number of protons. Example ले लिया हमने। अच्छा, परमाणु क्रमांक हमारे किस काम में आता है, हम इससे कैलकुलेट कर सकते हैं कि उस परमाणु में कितना आवेश है, है ना। जैसे आपके पास में फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन है, फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है, वन है, तो उस पर चार्ज कितना होगा, one point six into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। अब हम हीलियम ले लेते हैं, हीलियम कितने नंबर पे आता है, दो पे आता है, मीन्स उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, दो हैं। तो हमने क्या किया, जो अपने पास में ये क्वांटाइज वैल्यू थी चार्ज की one point six into ten to power minus nineteen coulomb, इसको हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अपने पास में टोटल चार्ज ही आ गया three point two into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। हाँ देखिए, अब मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ लिखी हैं जो आपके काम में आएंगी, ठीक है। जैसे इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन जो है ना, उसका अपने पास में जो द्रव्यमान है वो कितना होता है, ये होता है five point four eight ten to power minus four A M U, ठीक है। लेकिन हम सब जानते हैं आइंस्टीन की इक्वेशन क्या होती है, E equals to M C square, जो हमें ये बताती है कि हम एनर्जी को द्रव्यमान में, मास में कन्वर्ट कर सकते हैं और मास को हम एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जो इलेक्ट्रॉन का मास लिखा ए एम यू में, इसको हम जब एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना बनेगा, ये बनेगा zero point five one one mega electric volt.
ठीक है, एनर्जी हम किसमें लेते हैं? हमेशा इलेक्ट्रिक वोल्ट में लेते हैं। तो यहाँ हम, हम यहाँ हमारे पास में इलेक्ट्रॉन के लिए कितना बन गया? Zero point five one one mega electric volt. That is very very important. और ये वैल्यू आप याद रखेंगे, ये न्यूमेरिकल्स में आपके काम आएगी। अब हम चलते हैं प्रोटॉन पे। प्रोटॉन का मास कितना है? प्रोटॉन का मास है one point zero zero seven two seven six. अब हमें इतनी बड़ी वैल्यू याद नहीं रखनी है, आप क्या याद रखेंगे? आप याद रखेंगे केवल वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेवन। ये भी आपके न्यूमेरिकल में काम आएगा। तो प्रोटॉन का मास कितना है? One point zero zero seven A M U. ठीक है, इसके साथ में इसकी एनर्जी कितनी है? Nine thirty eight point two eight mega electric volt. लेकिन हम कितना याद रखेंगे? हम याद रखेंगे nine thirty eight mega electric volt. ठीक है, अब हम चलते हैं न्यूट्रॉन पे। न्यूट्रॉन का मास कितना है? One point zero zero eight six six five A M U. आप सिर्फ इतना याद रखो कितना मास है न्यूट्रॉन का, वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट। ठीक है, और उसकी एनर्जी कितनी है? नाइन थर्टी नाइन उसकी एनर्जी है। ये चीज़ें आपको न्यूमेरिकल में हेल्प करेंगी। ठीक है, तो यहाँ पर हमने एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं फटाफट। इलेक्ट्रॉन जो है उसकी एनर्जी कितनी है? Zero point five one one mega electric volt. Proton का मास कितना है? वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेवन और एनर्जी कितनी है? Nine thirty eight. न्यूट्रॉन का मास कितना है? वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट और एनर्जी कितनी है? Nine thirty nine mega electric volt. अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं पैकिंग, पैकिंग फ्रैक्शन, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में संकुलन गुणांक। देखो पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास में एक कप है और वो कप ब्रेक हो गया। अब आपने उसको किसी तरह से जोड़ तो दिया, लेकिन जोड़ने के बाद उस पर एक निशान तो आ जाएगा। अब उस निशान को हटाने के लिए आप क्या करेंगे, आप उसको डेकोरेट करेंगे, उस पर पेंट करेंगे, कुछ भी करेंगे, लेकिन अंदर से तो आपको पता है ना कि वो वहाँ से ब्रेक हो चुका है। ठीक है, इसी तरीके से जब आपके पास में कोई नाभिक है, वो दो नाभिक में, एक न्यूक्लियस जब दो न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है तो आपको सबको पता है कि वहाँ पे एक बंधन ऊर्जा निकलती है, है ना, एक बाइंडिंग एनर्जी निकलती है जिससे वो नाभिक जुड़े हुए थे, अब वो टूट गए। अब आपने क्या किया, उन नाभिक को वापस लेकर के वापस जोड़ा। जब आप उनको वापस जोड़ेंगे तो उनके, उनका पैकिंग फ्रैक्शन जो है ना वो इफ़ेक्ट करेगा कि वो किस तरीके से जुड़े हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो आपके पास में पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है, संकुलन गुणांक होता है। तो ये संकुलन गुणांक कहाँ इफेक्ट करता है, जब आप नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन स्टडी करते हैं, मतलब Nuclear fission और फ्यूज़न आप स्टडी करेंगे, उसमें आप लोगों को ये हेल्प करेगा। तो हम देख लेते हैं पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है। बहुत ही सिंपल सा छोटा सा फॉर्मूला है। देखो पैकिंग फ्रैक्शन जो है वो कितना होता है, M minus A upon A.
एम क्या है आपके पास में, जो एटॉमिक मास है, माइनस ए, ए क्या है आपके पास में, एटॉमिक नंबर। एक मिनट, हाँ, एम माइनस ए, एम क्या है, एटॉमिक मास, और ए क्या है, एटॉमिक नंबर। तो ये कहलाता है आपके पास में मास डिफेक्ट, द्रव्यमान क्षति। और इसको जब आप द्रव्यमान संख्या से, मास नंबर से डिवाइड करते हैं तो ये कहलाता है आपके पास में पैकिंग फ्रैक्शन। मीन्स, और आप देखो यहाँ पर जो आपके पास में द्रव्यमान क्षति है, जो मास डिफेक्ट है एम माइनस ए, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, डेल्टा से। तो ये हमारे पास बनता है डेल्टा अपॉन ए। अब अपने पास में जितने भी हल्के और भारी नाभिक हैं, है ना, लाइट और हैवी न्यूक्लियाई है, उनके लिए इसकी वैल्यू पॉजिटिव रहती है, ठीक है। और जितने भी अदर न्यूक्लियाई हैं जो मिड रेंज के हैं उनके लिए इसकी वैल्यू नेगेटिव रहती है। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हमारे पास नाभिकीय विखंडन और संलयन वाला टॉपिक आएगा। अभी हम लोग आगे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका नाभिक की त्रिज्या। देखिए नाभिक की त्रिज्या जो है ये आपके पास में बहुत ही इम्पॉर्टेंट फार्मूला है। इसको आप बिल्कुल अच्छे से घोट के पी जाएं, आप रट लें, आप ऐसा रट लें कि आपको कोई नींद में भी उठा के पूछे तो आपको पता होना चाहिए कि नाभिक की त्रिज्या क्या है, क्योंकि आपके न्यूमेरिकल्स में भी काम आएगा ये, आगे आप जितने भी न्यूक्लियर के अंदर मॉडल्स स्टडी करेंगे वहाँ भी ये काम में आएगा। और मॉडल्स न्यूक्लियर के अंदर जो, जो मॉडल्स हैं वो आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। देखो नाभिक की त्रिज्या, नाभिक की त्रिज्या जो है वो आपके पास कितनी होती है, capital R equals to R naught A to the power one by three. अब देखो आप यहाँ पे ये are not जो है ना ये कांस्टेंट है, ठीक है, कांस्टेंट, इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है 1.2 से 1.3 tens to power minus fifteen metre. और ए क्या है आपके पास में, ए आपका एटॉमिक नंबर है, सॉरी सॉरी वेरी सॉरी, मतलब आपके पास में मास नंबर है, द्रव्यमान संख्या है, है ना। ए क्या है आपके पास में, द्रव्यमान संख्या है। तो यहाँ पर जब भी आपको रेडियस कैलकुलेट करनी है तो आप क्या करोगे, कोई भी नाभिक है उसका आप ए पुट कर दोगे। जैसे अभी ऑक्सीजन था, ऑक्सीजन का हमारे पास में ए कितना आया था, 16 आया था, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर मुझे are not, जैसे मुझे रेडियस निकालनी है ऑक्सीजन की, तो मुझे are not की वैल्यू पुट करनी है और उसके साथ में सिक्सटीन का, 16 की पावर वन बाय थ्री कैलकुलेट करना है, उससे मेरे पास रेडियस आ जाएगी, ठीक है। अब आप ये देखो are not की वैल्यू कितनी है, 1.2 से 1.3 ten to power minus fifteen, एक सेकेंड, हाँ, ten to power minus fifteen metre है। ये ten to power minus fifteen metre जो है ये आपका, ये आपके पास में जो नाभिक की त्रिज्या है उसका एक ऑर्डर है कि नाभिक की त्रिज्या इतनी छोटी होती है ten to power minus fifteen metre. तो ये जो ten to power minus fifteen metre है इसको हम लोग, एक सेकेंड, हाँ, इसको ten to power minus fifteen metre को हम वन फर्मी भी बोलते हैं। तो कई बार आप बुक्स में देखेंगे कि आपके पास आर नॉट की वैल्यू दी हुई होती है वन पॉइंट टू फर्मी, ठीक है। अब हम देखते हैं नाभिक का घनत्व। नाभिक का घनत्व जो है हम सब जानते हैं, डेंसिटी कितना होता है, mass upon volume, M upon V. M कितना आएगा आपके पास, मास कितना आएगा, अभी हमने स्टडी किया एटम जो आपके पास में मास नंबर है उसको हमने किससे मल्टीप्लाई किया, वन ए एम यू से। किससे डिवाइड करेंगे हम, four by three pi R cube से। यहाँ जो आर क्यूब है ना ये रेडियस है, तो इसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, रेडियस पता होनी चाहिए। अगर आपसे पूछे नाभिक का घनत्व कितना है तो पहले आपके पास में रेडियस आनी चाहिए, ठीक है। और नाभिक का घनत्व जो है उसके लिए यूनिट कितनी होगी, किलोग्राम अपॉन मीटर क्यूब में, ये तो आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो आपने आपसे कहा था कि वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए एक सरप्राइज़ है। सरप्राइज़ क्या है, देखिए मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, which is best for you. आपके, आप लोगों को क्या अच्छा लगेगा कि मैं आप लोगों के लिए नोट्स के साथ में स्लाइड प्रेजेंटेशन लाऊं जैसा मैंने अभी आपको पढ़ाया है, या फिर मैं आपको बोर्ड पर लेक्चर में पढ़ाऊं जैसे मेरे और वीडियोज़ हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के और उसके साथ में मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूँ। आप दोनों के लिए बता सकते हैं आपको दोनों में से क्या अच्छा लगा है, आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए डेली एक वीडियो लाऊंगी Nuclear Physics का, लेकिन ये डिपेंड करेगा आपके रिस्पॉन्स पर। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और आपको जो भी अच्छा लगा है उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आप लोग मेरी वीडियो देखेंगे और आप लोगों को मेरी वीडियो हेल्पफुल रहती है तो मैं कन-, इस वीडियो को कंटिन्यू करूँगी और हम लोग यहाँ पर Nuclear Physics का कोर्स कंप्लीट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद दी एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग के नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए all the very best, bye bye.